संगठन के पददिकारी गार्ण और भारत के कोने कोने से आय हुए हमारे बहुजन मुल्निवासी साथी आप सभी को क्रांतिकारी जैवीम जै भारत जै मुल्निवासी बोलता हूँ साथियो आज बामसेफ के चालीसे राष्टिय डिवेशन और भारत मुक्ति मोर्चा का तिरावा राष्टिय डिवेशन नागपुर की सर्जमीन पर हमें इस मंच से बोलने का मौका मिला इसके लिए मैं आप सभी का अभार प्रगर करता हूँ आज का जो विशे दिया गया है कि भारत में मुसल्मानों का दोस्त कौन है और दुस्मन कौन है एक चर्चा का विशे तो साथियों इस दोस्त और दुस्मन की पहचान जहां तक के मैं समझता हूँ आपके सामने रखने का परियास करूँगा कि भारत में मुसल्मानों का दोस्त कौन है और दुस्मन कौन है और अपनी बात को विश्तार पुरुबत रखने से पहले एक पंक्ति आप लोगों के समझ रखना चाहता हूँ कि कही पर बुद्ध लिख देना कही पर बुद्ध लिख देना कही पर कभीर लिख देना कहीं पर बुद लिख देना कहीं पर कभीर लिख देना और कहीं पर संभिधान लिख देना और आपड़े जीवन में कोई मुश्किल गरी तो चंदन की जगा माते पर सिर्फ मा लिख देना जब आपड़े जीवन में कोई मुश्किल गरी तो चंदन की जगा माते पर सिर्फ मा लिख देना और जहां में हो कहीं चर्चा की सच्चा संत कान है मेरे प्यारे मुल्लिवासियो बबा साथ भीमरा अंबेडकर का नाम लिख देना मैंने बहुत सारे संतों को देखा जोती और लगोटी में लेकिन भारत में एक ऐसा संत पैदा हुआ जो कवट और पाइंट टाई लगा करके पूरे विश्व को ग्यान दे दिया तो साथियो कि भारत में मुसल्मानों का दोस्त कौन है और दुस्मन कौन है इसकी पहचान तो मैं समझता हूँ कि भारत में मुसल्मानों का दुस्मन हुआ है जो भारत के हाल फिलाल में तीन टुकने किये भारत के मुसल्मानों को तीन भागों में विभाजित किया एक पाकिस्तान दे दिया और एक बंगला देश दे दिया और बाकी बचे कुचे को वारत दे दिया वो सबसे बड़ा दुस्मन है और इनी दुस्मनों की पहचान कराने के लिए बाम सिर्फ लगवग चालिस वर्सों से परियास कर रहा है लेकिन अब तक के मुसल्मानों को अपने दुस्मन की पहचान नहीं हो पाई इसलिए मुसल्मान आज घाटे में है खसारे में है तो भारत को समय समय पर विवाजित करने वाले सिर्फ मुसल्मानों के भी दुस्मन नहीं भारत के मुल्निवासियों के भी दुस्मन है जिन्होंने अपनी मुफाद के लिए फाइदे के लिए सले सले पर भारत को खंडित किया है मैं समझता हूँ कि इसारो इसारों में ये बाप मैं आप तक पहुचा दिया हूँ कि भारत का असली दुस्मन कोई और नहीं है भारत का असली दुस्मन वही है जो उच नीच पर जो समाजिक वेदवाव फहला करके अपना राज अस्थापिट किये हुआ है और इसकी मांसा है कि भारत में हमेसा हमारी राज अस्थापिट रहे चाहे इसके लिए भारत को खंड-खंड क्यों ना करना पड़े दूसरा कि भारत में मजलुमों का इतिहाद किये वेगर भारत का विकास संभव नहीं है तो भारत में कितने तरह के मजलुम है भारत में कितने तरह के मजलुम है उसको चींदीद करना पड़ेगा और इन मजलुमों को एक बिंदू पर आना पड़ेगा परची आ गई है इसलिए हम अपनी बात विश्थार पुर्वक नहीं रख सकते माज़ेद चाहते हैं थोड़ी देर समय देख दिया जाए कि अपनी कम से कम एक बिंदू को किलियर कर ले हम तो बहुत सारे मजलुम है भारत में इन सब का इताद होना चाहिए और इसके लिए एक केंदर बिंदू होना चाहिए और हमारे आका महम्मद मुस्तिफा सल्ले लियों सल्लम ने पूरी दुनिया के लिए एक बिंदू दिया अगर हम उस बिंदू को पढ़ ले जान ले समझ ले अमल कर ले तो हम जानते हैं कि मजलूमों का जो है इतिहाद 100% संबा हो है और वह कलमा है ला इलहा इल्ला ला इल् पूरी कायनात की बलाई चुपी हुई है इस ला इला को अगर जब तक हम नहीं समझेंगे तब तक हमारे में इतिहाद नहीं होगा हमारे मुस्लिम एस्कोलर कहते हैं कि कुछ भी नहीं था तो अल्ला था और कुछ नहीं रहेगा तो अल्ला रहेगा तो मैं कम सब्दों में क आना चाहता हूँ कि यहां जो कुछ भी दिखाई दे रहा है किंद्र बिंदू का हिस्सा है अगर कुछ नहीं ता तो अल्ला को अल्ला का गैर कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है सब उसी के दम से अगर हम यह मान ले कि कंद मैं mo उने, जर्य में वह मुझूद है तसी हमारे भीज्की दूरिया जो है वह समाउप सोजाएंगी, भर्चिभावर आति यृश्य लिए हैं इतना कहेंगे कि हम हंए हिंदू , हम हं हिंदू , हम हं हिंदू संधिधान मेरा है हम ईसलिम को मानो कौन है अम सेनल के यह पता करें जो हमें बाग के रगा वह बानार कौन है ना सभी सारेञा को जै मुलिवासि को ढपनेवाद यह थे जनाब इमाम उल्हक सहाब हमारे अगले वक्ता है हजरत मौलाना फहीम सहाब जो की तेलंगना से है मैं उन्हें अन्य रोब करती हूँ कि हजरत मौलाना फहीम सहाब स्टेज पर आयो अपनी बात रखे सलाम आलेकूम रहमतुल्लाह सभी साथियों को जैम बुलीवीवासी साथियों एक ظالم का बदल दूसरा जालिम नहीं हो सकता जल्म की दास्तान इस दुनिया की तारीख में बहुत लंबी चोड़ी है जालिम को जब पहचान लिया जाता है जालिम के बारे में जब मालूमात हासिल कर ली जाती है जालिम को जब समझ लिया जाता है तो मजलुमों को चाहिए कि वो जालिम से निमटने के लिए और उसके जुल्म से बचने के लिए तरकीब करें और उसके लिए कोशिश करें मुसल्मानों से गुजिश्टा 75 साल में जालिमों ने महब्बतों का लुबादा या कपड़ा और कर ये कहा कि हम आपके भाई है मुसल्मान हमारा एक आख का दर्जा रखता है या ये कहा कि हम सेक्यूलर हैं तमाम को लेकर चलना चाहते हैं मैं ये कहूंगा कि गुजिश्टा 75 सालों की गुलामी ने मुसल्मानों को ये सबख दे दिया कि आप से हमारा ना इनसानी ताल्लुख है ना अखलाखी ताल्लुख है ना वतनी ताल्लुख है और ना ही किसी किसी किसम का सियासी ताल्लुख है और ये साबित कर दिया कि हम जालिम हैं और तुम मजलूम का हिस्सा हो नतीजा ये हुआ कि 75 सालों में 54 हजार से जाएग मुनज़म फसादात कराए गए लाखों की तादाद में मुसल्मान बच्चे जेलों में सरा दिये गए 18-20 साल के बाइज़त उनको बरी कर दिया गया और ये कहा गया कि इनके सिल्सिले में एजेंसियों ने सही मानों में तेखिखात नहीं की थी आज मुसल्मान के बाद रिदर्वेशन नहीं जालिम ने सिर्फ आपको 21-20 सदी का अच्छूत नहीं बनाया है बलके एकॉनोमी कर लिए छूद बना दिया है सच्चर कमिटी की रिपोर्ट के मताबिख प्रती दिन एक की आईू आज 30 रुपिय से जायद नहीं है एजूकेशनल लिए आपको छूद बना दिया गया